हेलो एंड नमस्ते, welcome to my channel Nitas cake n bake. आज हम Mava cake बनाएंगे और Mava cake बनाने के लिए हमें कौन-कौन से सामान की ज़रूरत है वो मैं आपको बताती हूँ। हमें हाफ कप मैदा चाहिए, हाफ कप शुगर चाहिए, one fourth cup milk, one fourth cup butter, one fourth cup दही, half T S P baking powder, one fourth T S P baking soda और थोड़े ड्राई फ्रूट्स और इलायची और थोड़े ड्राई फ्रूट्स गार्निशिंग के लिए चाहिए। हमें मावा 80 ग्राम भी चाहिए। अब हम Mava cake कैसे बनाते हैं वो मैं आपको दिखाती हूँ। सबसे पहले हमें पाउडर शुगर को लेना है, फिर उसमें बटर डालना है, फिर दही डालना है और वो तीनों को हमें विस्कर की मदद से बीट करना है और अच्छी तरह से उसको क्रीमी जैसा बीट करना है। फिर हमें उसमें मिल्क डालना है। मिल्क डाल, डाल के भी हमें उसे अच्छी तरह से मिक्स करना है, जैसे वो एकदम क्रीमी जैसा हो जाए। फिर हमें उसमें मैदा डालना है और मैदे में मैंने बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा सब डाल दिया है। फिर हमें उसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। फिर हमें उसमें ड्राई फ्रूट्स, इलायची जो वो हमने काट कर रखी थी वो डालना है। फिर हमें उसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। फिर हमें मावा डालना है और मावा को हमको हाथ से तोड़ के अच्छी तरह से तोड़ के क्रम करके उसमें डालना है और फिर उसको अच्छी तरह से मिक्स करना है। विस्कर की मदद से उसे अच्छी तरह से मिला लेंगे जैसे वो एकदम अच्छा हो जाए। अब हमें केक बैटर को केक टिन में डालना है। केक बनाने के लिए हमें कोई भी के, केक टिन यूज़ कर सकते हैं। ये मैंने यूज़ एंड थ्रो वाला केक टिन लिया है। केक बैटर को हम केक टिन में अच्छी तरह से स्प्रेड कर देंगे और जिससे वो एकदम एक समान रहे, जिससे अच्छी तरह से केक को फूल सके। फिर हम उस पर जो हमारे ड्राई फ्रूट कट करके रखे थे वो हम उस पर गार्निशिंग के लिए डालेंगे। तो मैंने यहाँ पे टूटी फूटी डाला है और जो थोड़े ड्राई फ्रूट्स हैं वो भी हम उस पर डाल देंगे, जिससे वो केक का लुक अच्छा है। फिर हम इस केक को 180 डिग्री पे थर्टी, थर्टी या 35 मिनट तक बेक करने के लिए रखेंगे।